मैं आप सभी प्रिय दर्शकों का और सब्सक्राइबर्स का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ और उन सभी लोगों को स्वागत के साथ साथ शुब कामराएं भी देता हूँ जिनका आज जर्म दिन मैरिज अनवर्सरी या स्पेशल कोईटे हैं मैं दस जून सोमवार का राशिफल दे रहा हूँ चंद्रबा की बात करें तो पूर्वा फालगूनी नक्षतर के सिंग राशिब में दो पहर को दो बचकर बीस बिनट तक रहेंगे और फिर सिंग राशिब रहेंगे लेकिन उत्तरा फालगूनी नक्षतर में वो भी शाम को साथ बचकर उनसाट बिनट तक रहेंगे फिर करन्या राशिब रहेंगे जेस्ट माह के शुकल पक्ष की अस्ट में दी थी आज रात को दस बच कर तेस बिनेर तक रहेगी और फिर नहुमें दीत रहेगी आज ग्रहों से बनने वाले विशेश राजयोग भी हम सब को लाप देंगे जिस पर सबसे पहले शुब वैसी योग और गज केसरी योग का साथ बिलेगा वहीं मितुन करनिया धनू और मीन राशेवाले लोगों को बधर योग का लाप बिल रहा है और वरशब सिंग वरश्चिक और कूम राशेवाले लोगों को मालवी योग का साथ बिलेगा अगर आप आज को शुब कारी करना चाहते हैं और किसी प्रकार की खरीदारी करना चाहते हैं कोई important document पर साइन करना है फैसला लेना है कोई meeting करनी है तो ये time आपको दिन भर में नहीं मिल पाएगा लेकिन शाम को जरूर मिलेगा पांच बच कर 15 मिनिट से 7 बच कर 15 मिनिट तक सुबह 7-9 बच तक तो वैसे भी रहुकाल रहेगा और सुबह ही पांच बच कर 60 मिनिट से साड़े 11 बच तक रहेगी बद्रा मैं अपने अमेरिका के दौरे पर हूँ और आज मैं और्लेंड और फ्लोरिडा में हूँ यहां से मैं 11 और 12 तारी को लास वेगास पर रहूँगा और 13 तारी को लास अंजलिस पर रहूँगा उसके बाद मैं इंगलेंड चरा जाओंगा जा 14, 15, 19 और 20 तो में लंडन पर रहूँगा 16 को बर्मिंगम और लेस्टर में रहूँगा 17 और 18 को में लेक डिस्ट्रिक्ट में रहूँगा और भारत आने के बाद 28 और 29 को मैं दिली में रहूँगा और 30 जून को मॉंबई बे रहूँगा अगर आप इन शहरों और देशों पर रहते हैं मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ अब आज को सफल बनाने का मेरा घुरुमंत्र जान लीजिए हो सकते से अपना ही के ज़रूर जो लोग आपकी बुराई करते हैं उन लोगों पर ध्यान नहीं देना चाहिए क्योंकि बुराई हमेशा वही करते हैं जो आपकी बरापरी नहीं कर सकते हैं एक और एक्जामपल कोई हमें नीचे गिराना चाहता है तो इसका सेलिब्रेशन होना चाहिए ना कि नीचे गिरने का मातम बनाना चाहिए एक हम गिर तो नहीं जाएंगे कारिकरम के अंतुम्याग तीन इंपॉर्टेंट चीज़ना जानेंगे एक तो कई बार हमारे पैसे फस जाते हैं नुकसान और धोका हो जाता है इस्पेशली पैसा फस ना उसके लिए हम क्या उपाय करें आज सोंबार को सुख सौभा के सूत्रम बात करेंगे के घर में सूर्य देव की परतिमा होने चाहिए उगता वा सूरज तरकी का अध्योतक है उसकी तस्वीर या उसकी मॉनिमेंट या फोटो कहां लगाने चाहिए ये मैं बताऊंगा चार भागिशाली सब्सक्राइबर की समस्याओं के समाधान भी आज होगा देखिएगा कहीं आज आज आपके समस्याओं के समाधान हो जाए आज के ग्राओं के सती बात करें तो सूर्य और शुक्र दोनों ही वरशब राशिब रहेंगे राहू, मंगल और बुद्ध तीनों मितनु राशिब में है आज चंदर मा सिंग राशिब से करने राशिब प्रवेश कर रहें देवताओं के गुरु ब्रैश्पति वरिश्टिक राशिब में है और धनु राशिब में चनी और केतु का स्रापिद दोश रहेगा इसी से मैंने आपका आज का राशिब फल तयार किया है इसे आप चंदराशिय और लगने दोनों पर आधा रहे थे वैसे ही देखें शुरुआत करते हैं मेश राशिय से मेश राशिय वाले लोगों को आज ये देखना चाहिए कि आपके शरीर में मन और मस्तिश्क में कहीं कोई बिमारी तो नहीं जिससे आप नेगलेक्ट कर रहे हैं और यह आपके लिए गलत शाबित हो सकती है परिशान ही कर सकती है अगर ऐसा लगता है तो इसे हलके मना लेकर इसका इलाज प्रॉपर करवाने चाहिए व्यापार में आज आप फाइनेंस के मामले में समझदारी से काम लें पैसे कमाने में जल्दी बाजी ना करें बलकि सही पैसा कमाने में प्लानिंग करने चाहिए वर्ट प्लेस पर आज कोई काम आपको बहस की तरफ रजा सकता है बहस विवाद में किसी प्रकार का कोई प्रॉवक कर सकता उक्सा सकता आपको Employees आज किसी कारे में जल्दे बाजी बिल्कुल न करें बलकि जो काम करें उसे सही और सटी करें जिवन साथी लव लाइफ और रिलिस्टेशिप में कोई भी बात आज आपको हर्ट कर सकती है विदेश में पढ़ाई करने जाने के लिए लोगों को या दूसरी युनिवर्सिटी स्कूल में एड्विशन को लेकर माता पिता जो परिशान है परिशान नहो या आपका हो जाएगा काम और आप अल्रेड ही विदेश में जा चुके हैं तो ध्यान रखें आपके दोस्त कहीं गलत तो नहीं बन रहें तनाव ज्यादा होने से हाई ब्लड पेशर के सबस्या परिशान करेगी लखी कलर आपका ओरेंज है नमबर तीन चुब है भागियो देकारत इशा परिशिम रहेगी वरशब राश्यवाले लोगों को आज अपने बच्चों की परवरिश के बारे में एक अच्छी सोच पैदा करने चाहिए या पढ़ना चाहिए और हम अपनी परवरिश और कैसे बैतर बनाए इस पर ध्यान देना चाहिए और आप अगर बच्चे ही हैं तो आप ये देखिए कि माता पिता से आप कहीं कुछ और डिमांड तो नहीं कर रहे हैं और करने तो जायस है या ना जायस है मैंने जून माह का मंतली राश्यफ और जो मलक से देता हुँ उसमें बताया था कि दस जून को चदरमा आपके चौते रहेंगे जो हो सकता है कि आपकी खुद की वजह से या किसी और की वजह से मान्सिक शान्ति दे सकता है और ऐसा होने पर आप रिलेक्स रहें और कूल पैंट से डिसेज देने हैं और ये सोचें ये तो एक तो दिन के समस्या चली जाएगी बिजनस पर आज का दिन आपके लिए उतार और जड़ाव तोनों का रहेगा नए काम की शुरुआत करने से पहले आपको पुराने का आपको सही डंक से निप्टा लेना चाहिए वर्ड प्लेस पर आज आप शांती बनाये रखेंगे इसी में आपके बलाई होगी एम्ब्लईस के कारियों का बोज़ किसी और को परशान कर सकता है आपके स्वासे को गढ़बड़ा सकता है स्वाससे संब्भदित परेशानियों को सामना करना पड़ेगा और स्वाससे गढ़बड़ होने पर स्टुडेंट को और आप लोगों को तक्लीव आसे इसके सबसे पहला काम है अपने स्वासिप पर लापर वाही न की जाए आज के लखी कलर की बात करें तो परपल रहेगा नंबर वन शुब है भागी उद्धे कारत इशा दक्सिंड रहेगी है मिदूर आशेवारे लोगों का ध्यान अपने माताची के चरनस परश करना उनका आशरवाद देना उनसे डेर सारी बाते करना उनको दार्बी की स्थल पर ले जाना उनको अच्छे वस्त और किसी प्रकार के गिफ्ट देना वेज़ा हमारी क्या आउकात है कि हम अपने आशे कारियों की लोग तारिफ करेंगे और इसका फाइदा आपको आने वाले समय में ज़रू बिलेगा दामपती जीवन लव लाइफ यू रिलेशनिशिप में ज्यादा तरह चीज़ आपके पक्षम होगी और सुलश्ती में नज़र आएगी कोशिश आपको करने चाहिए बागियो देकारقدिशल पूर लेगी कारकरां अज़रू आज कोशिश करने चाहिए का पने ज्यादा तरह दियान आपने फरेंट्शिप पर देंगे आपके जो फ्रेंट्स है क्या सहिए है फ्रेंट्स की ऊफुई मदद करना चाहिए बॉांडिं और मश्बूत करने तरह द धीरे धीरे गती आएगी जीवन साथी लव लाइफ और रिलेशेशिप में मान सिक्त सयोग बिलेगा और अच्छे संब्द बनेगे इस्टुटेंड की किसी पुराने दोस्त या साथी से मुलाकात हो सकती है या उसके बारे में कोई बात आपको याद आ सकती है लगी कला ग्र इसको आज जूनियर से कुछ सीखने को मिलेगा लेकिन आज आज आपको जीवन साथी लव लाइफ और रिलेशेशिप से किसी बात पर बहस नहीं करने चाहिए बलकि अपनी जुबान पर नेंदर रखें चैरे पर मुस्कुराट रखें अच्छे शब्दों को इस्तेमाल कर करने राश्य वाले लोगों का आज अपने ज्यादा तर्ध्यान अपने सौभाओं पर और बहतरी लाने के लिए त्यान देना चाहिए वैसे जून माह का मंतरी राश्य फिल जो बालक से देता है उसमें कहाता कि 10 जून को चंदरमाप के बाहरे बेर रहेंगे जो हो सकता है क कुछ मांत से कश्चानती आपको आपकी वज़े से मिल जाए अगर ऐसा होता है तो आप अपना और अपनों का खैल कूल और रिलेक्श मैंड में रहते वे करें सावधानी बरतने पर ही लाब बिल सकता है चोटी या बड़ी धनराशी आपके फस सकती है वर्प्लेस पर आज को पुरुष से बात चीज़ करते हैं बहुत सहीं बरतना चाहिए लोग हमारी बातों का गलत फाइदा उठाते हैं गलत नजर से देखते हैं हूँ केर्स हमें कोई फरक नी पड़ता है लेकिन फरक पड़ता है दामपती जीवन लाव लाइफ व रिलिश्टिशिप में आप कि गला लेमन येरो नमबर फूर शुबह भागी उद्यकारतिशा पश्चिम रहीगी तुलाराश्य वाले लोगों के लिए आज अपने आपको सश्चक्त और मश्बूत बराना है लीगल कोई कॉपलिकेशन चल रहा है या आने वाले टाइम आने वाला है इस पर ध्यान दे हैं उसे पूरी इबानदारी के साथ काम करें और अपने बहुत से एक बार अच्छा मौका बिलेगा कि आप अपने मन की बात कर पाएं एंप्लोईज की परतिबाओं को सम्मान बिलेगा अपने स्किल को और पॉलिश करना चाहिए दामपती जिवन लाव लाइफ वो लेकिन आपको अब यह सोच रहा है कि आगे ऐसा कुछ ना हो जाए इसके लिए परफेक्ट मेहनत करने पड़ेगी बवश्य सवरे का यह ताय है घर के बड़े बुजर्गों का स्वास से नरम और गरम हो सकता है लकी कलर की बात करें तो स्काई ब्लू नंबर एड़ शुब कंपणी के किसी गोटाले में आपका नाम लिया जा सकता है सथरक रहें एम्पॉईーस को आगस संबल कर रहना होगा आपके खिलाफ जीवन सानी को आपनी शिकायत हो सकती है जीवन सानी लव लाइफ और रिलेशलिशिप में उलजने के बलाए बजाए सुलजाने के रिष्टों को और बहतर करनी तरफ ध्यान देना चाहिए शक की आदत आपके लिए नुकसान पैदा कर सकती है खान पार में बहतरी लाना चाहिए परहेज करना चाहिए बुरी चीज़ों का और बुरी बातों का लाकी कला ग्रीन नबर टू शुब है भागिये उद्यकारक दिशा पूरू रहेगी धनुराशी बारे लोगों को अपने पिता जी के स्वास से पिता जी से बाचित करना पिता जी साथ किसी प्रकार के मसले हैं चाहिए कोल्ड वार है या हॉट वार है उसे भगाईए आखिर हमारे खुद के पिता हैं बेज़ोस में आज आपके कारियों मैं थोड़ी तेजी देखने के मिलेगी कुछ कारियों में सफलता कुछ कारियों में असफलता आपकी खुद की वज़े से होगी वर्प्लेस पर अती उत्सा आपको गलत निर्णे की तरफ ले जा सकता है और इसका खामेज आपको पैसे फसा के नुकसान करके मिलेगा एमप्लोईस पर सहकर्मी जोटे लांचें अरोब लगा सकते हैं इसे सबसे पहले आप आफिस में जाते ही अपने एमप्लोईस से प्यार महों पर से बात करें जीवन साथी लव लाइफ वो रिलेशेशिप हैं आपके मन की बात आप करने ही पाएंगे और कई बार मन मार के काम करना पड़ता है जो स्टुडेंट अब कॉम्पिटिटिव एक्जाम के तैरी में जुट गए हैं पूर्ण रुप से उनको आज मन को निराश नहीं करना चाहिए बलके उत्साहक के साथ काम करना चाहिए मेडिकल पर खर्चा हो सकता है लकी कलर क्रीम नमर नाइन शुब है भागी उद्यकार रिशाप परस्चिम रहेगी मगर राश वाले लोगों को आज उच्छ शिक्षाप राप्त करने चाहिए अपने ग्यार में वर्दी करें और जून माह के मंतरी राश शेफ जो मलक से देता हूँ उसमें कहाता कि 10 जून को चंदरम आपके आँटे पर रहेंगे जो हो सकता है कि कोई मानसे का शांतिया आपको दे दे और अगर ऐसा होता है तो आप अपना और अपनों का खैल कूल और रिलेक्स माइंड में डेसिजन लेते हुए करें बिजनस में आज आप स्वाइम को पहले से हलका और तनाव मुक्त वहसूस करेंगे एंथूसियास्टिक और कॉन्फिडेंस के साथ जीवन जीएंगे हर बिजनस में स्थोड़ी बहुत समस्या आती है लेकिन समस्या को समधान प्राप्त करना आपका फर्ज बनता है आपका करते भी हैं वर्फ प्लेस पर आज आप अपने काम से काम रखें फाल्तों की गॉसिप से और किसी प्रकार की एंटर्टेन्मेंट से दूरी बना कर रखने चाहिए अपने काम को पहले पूरा करें उसके बाद खूब गपे लड़ाएं एंप्लाइज का सहे करवियों के बीच में कोई विवात पैदा हो सकता है किसी की टांग के चाहिए आपको नहीं करने चाहिए कोई और करता है तो उससे बचना चाहिए दामपति जीव लाव लाइफ और रिलेशनिश में हलकी और फुलकी तकरार और नौक और जौक आपकी खुद की वज़े से हो सकती इसलिए इससे आपको दूरी बना करने चाहिए स्टुडेंट को अधियर में सफलता पाने के लिए डट के मुकाबला करने पड़ेगा सुबह जल्दी उठके पड़ाई करें मोबाइल से दूरी बनाएं जैसे नशा मुक्ती केंदर है वैसे मोबाइल मुक्ती केंदर भी आने वाले टाइम में बनने वाले हैं और कहीं हमारा एडमिशन उसमें न हो जाए आपको पेट सम्मधित कुछ दिक्कत आ सकती है लखी कलर वाइट नमबर सेवन चूब है भागी हुदे कारत दिशा दक्षिन रहेगी कोबराशी वाले लोगों को आज अपने ननिहाल से ब्लैसिंग लेनी चाहिए इस बिजनस में स्टॉक पार्केट से अच्छा फाइदा हो सकता है जो बिजनस में पैसा कमारे अच्छे निवेश की तरफ लेकर जाएं आठते के सती बैतर करने के प्रियास आपके जारी रहेंगे वर्ड प्लेस पर आज आपका हर कारिये तो नहीं लेकिन ज्यादर तर काम सफल ज़रू होंगे लेट लतीफी आलस से टाइम मैनेज्मेंट को न सबजना बारी भूलोगी सोच विचार के निने लोगे परिशानी से निकल जाएंगे एमपलोईस को कारिये का पूरा लाब बिलेगा छुटी के अरजी आप लगा सकते हैं अगर गुमने फिटने जाना है कोई सोशल गैदरिंग है या फिर अमôngणा तयात्रा करने यौरप जाना है किसी और कंट्री शेहर में जाना है तो लाब बिलेगा आज का लोग कहते हैं कि भारत पे गुमना उल्टा महिंगा है लेकिन आस पास की कंट्री में जाकर गुमना बहुत सस्ता होता है तो आप ऐसी कोई प्लाइनिंग अपने परिवार के साथ कर सकते हैं लव लाइफ रिलेशन्शिप में वारता लाप में धीरस डारी सायम और पढ़िया बोल रखोगे बहुत अच्छे लाप बिलेंगे आप किसी बात को लेकर खीज नहीं रखें इस स्टुडेंट को अध्यन में आज फालतू की बातों से फरहेस करना चाहिए पहले अपने पढ़ाई पूरी करने चाहिए पुरानी बीमारी वापस आने का नाम ले रही है लग्की कला ब्लू नंबर फाइव शुबे भागियो दे कारदिशा उत्तर रहेगी मीन राश्य बारे लोगों को अपना ध्यान अपने काम की तरह बना चाहिए बाइंड यॉर ओन बिजनस इसके बारे में कई बार खैच चुका हूँ बिजनस पर आज आपका मनोबल उंचा रहेगा सबी सोचे वे काम तो रहीं लेकिन ज्यादतर काम पूरे जरूर होंगे और सबी भी पूरे कर सकते हैं टाइम मैनेजमेंट्स बढ़िया पंक्च्वालिटी और परफैक्शन के साथ महतुपून योजना है आपके लिए सार तक साबित होगी एमपलोईस को आज बहुत अच्छे बोल रखने चाहिए बहुत अच्छी मीठी मस्कुराहट अपने चेहरे पर रखने चाहिए अगर हम एंदुस्तान में चेहरे पर देखें तो लोगों के चेहरों पर इतना तनाव रहता है जैसे दर्ती का सारा बोच इनी के चेहरों पर है इनी के कंदों पर है अब स्रिष्टी कैसे चलेगी ये इनी को सोचना पड़ेगा इनके पास उसका कोई उपाय नहीं अब है सिर्फ अपनी जिंदी की वहतर करनी एक सो तेती सो नंबर के आसपास है इंदुस्तान खुश नहीं रहते हैं दुनिया में हम क्यों नहीं खुश रह पाते हैं इसलिए ध्यान देना पड़ेगा आज कोई महंगा किफट आपको बेल सकता है या आपके लिए काम का कि पूर्व में की कई बेहनत का फल स्टुडेंट को आज बहुत सफलता दिलाएगा पेट दर्द की समझ से आजागो अलकी फुल की परेशान कर सकती है इसलिए खान पान को बहतर बनाए लग्की कलर रेड नबर वन शुब है भागिये उदय कारत दिशा पूर्व रहेगी अ जो हम से मांगते हैं उन्हें देना ही पड़ता है या फिर उनका भी अटक जाता है तो आज आप शिव जी बगवान के लिए क्या उपाय करें सोंबवार के दिन प्राता काल सनाना अधिकारियों से निवरत होकर एक धाली में गुलाब की पत्कियों से पूरा सजा दीजिए उसमें इसपटिक शिवलिंग या पारत शिवलिंग रखें तता दूप दीप प्रजुलित करके लगातार कम से कम 21 मिनट तक पंचा बरे से अभिशे करते हुए स्री सुख का पार्ट करें और मालक्ष्वी और बोले ना शिव का प्रारतना करें कि अब मेरे और नाम लीजि लिए क्योंकि सूरी उजाले का और का प्रतीक है और कहते हैं कि उगता हुए स्यूरज है तो आपको जिंदे के वब तरक्षी करनी तो सूरी की प्रतिमा सूरी का कवज भी गलें होना ज़रूरी है उससे भर्ट परता है गर में सूरी परतिमा होने से आपको बहुत उजाला मिलेगा, confidence मिलेगा और लाब मिलेगा इस तरिष्टी में इसे आपको किस दिवार पर लगाना चाहिए सूरी के ऐसी परतिमा को घर में शक्ति-शाली प्रभाव के रूपे देखा जाता है या आपकी बुद्धी मता, दक्ष्टा और कन्वेंसी पावर को मश्बूत कर देती है इसे आपको इस्ट की वाल में लगा देना चाहिए और ऐसी जगे लगाएं जहां पर आप ज़्यादा तरो लोग आते जाते उसे देख सकें और इसको देखने से आप अपने आप ही confident महसूस करेगे अब चार लोगों की समस्याओं के समाधान मैं comments बॉक्स पर डालूँगा देखिएगा आज आपकी समस्याओं के समाधान भी हो सकता है आप हमारे ग्रहोंकाकेल.co.in website पर जाकर बहुत सारी services का लाब ले सकते हैं Facebook पेज को लाइक करें Instagram और Twitter के साथ भी ऐसा ही करें साथ में आप हमारे मासिक पत्रिका ग्रहोंकाकेल के सदस्य बने इसमें मुझे खुशी मिलेगी और आपको घ्यान मिलेगा आप सभी का आज का शांदार दिन गुजरे सोम वार आपके लिए यादगार वार हो ये इश्वर से प्रारतना करते हुए अपनी वानी को यहीं विराम देना चाहता हूँ आग्या दीजिए प्यार बरा नमश्कार और बहुत बहुत आशिरवाद आप सभी मेरे ग्रहों का खेल कारिकरम के मातिम से पिछले कुछ समय से जुड़े हुए हैं कुछ लोग तो in fact कई सालों से जुड़े हुए हैं मैं आ रहा हूँ UK और US आप सभी से मिलने के लिए इसमें अगर आप उसे परसरे मिलें आठ जून को टैम्पा फ्लोरीडा में और फिर मैं नौ और 20 जून को औरलेंड औफ लोरीडा पर रहुगा फिर 11 और 12 जून को लास वेगास में रहुगा थर्टीन जून को मैं लौस अंगेलेस पर रहुगा इसके लिए आपको मैं एक नंबर दे रहा हूँ जिस नमबर पर आप संपर करके अपनी appointment की प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं उसके बाद मेरा दौरा इंग्लेंड की तरफ रहेगा जिस पर 14, 15, 19 और 20 जून को मैं लंडन में रहूँगा 16 जून को लेस्टर बर्मिंगम में रहूँगा 17 और 18 जून को में लेक डिस्टरिक्ट पर रहूँगा ये यूके में जगे है अगर आप वहाँ पर मिलना चाहते तो इसके लिए आपको appointment की एक प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा जिसका नमबर आप नोट करें 078-650-94276 इंग्लेंड में ज़्यादा तर लोग 0 को ओ बोलते हैं इसलिए मैंने ओ शब्द के इस्तेमाल किया है उसके बाद मैं भारत लॉट आकर 28 और 29 जून को डैली में रहूँगा और 30 जून को मैं मॉंबाई पे रहूँगा अगर आप सभी कहते हैं कि जो शब्द बना है उसका वजूद जरूर होता है जैसे सबस्या शब्द बना है तो समाधान शब्द भी बना है हमारे जिंदगी में हमारे पूरुजर्म के कर्म प्रारब्द हमारे संचित कर्म पुरुशार्थ कुछ भी हो सकता है भागियों हो सकता है उसके अनुसार हमें जिंदगी में बहुत सारे अच्छी चीज़ें मिली है लेकिन दुख, तकलिफ और कैस्ट भी मिले हैं पर इन कस्टों का छुटकारा साधनाओं के पत पर चल कर मिल सकता है लेकिन कौन सा उपाय करें कौन सी साधना करें क्या आपकी समस्या है क्या उसका समाधान हो सकता है इसी कड़ी में मैं आ रहा हूँ आप सभी से मिलने के लिए आपके शहर में समस्याओं का समाधान आप उससे टेलीफोन पे भी प्राप्त करते हैं परसली मिलकी करते हैं बहुत सारे लोग लाइव टेलीकास्ट के माध्यम में जो प्रश्ट पूछे जाते हैं उससे भी कर सकते हैं तो आज के मेरे छोटे सिकारक्रम में आप देखेंगे कि मेरे आप नोट करें डेट्स को, सबसे पहले तीन जुलाई को मैं सूरत में, चार जुलाई को बढ़ोता और पांच जुलाई को मैं एम्दाबाद में रहूँगा, छे, साथ जुलाई और बीस और एकिस जुलाई को मैं लाइव टेली कास्ट के माधिम से आप सभी से रूब रहू फिर चाउदा जुलाई को नासिक पर रहूँगा, उसके बाद 22 और 23 जुलाई को दिली में, 24 और 25 जुलाई को मैं कोलकाता में रहूँगा, और 30 जुलाई को इंदौर, 31 जुलाई को बंगलुरू, इन चेहरों में अगर आप रहते हैं और मुझसे परसली मिलना चाहते हैं और परसली मिलना हो, तो आप इसके लिए जोदपुर कारेले में संपर करके अपना appointment डोट करवा सकते हैं, बहुत बहुत शुब काम लाएं चाहते हैं अपने कर्मों द्वारा भाग्य में बदलाव और जानना चाहते हैं अपने जीवन का भविश्य, साथ ही अपने जीवन से जुड़ी हुई हर समस्या जैसे बच्चों की education, उनके career और विवा, आपका job या business, traveling, family life या फिर personal life से जुड़े हुए सवाल आप हमसे प की आपकी समस्याओं को दूर करने के उपाय और बेतर जीवन जीने के कुछ सुजाओ भी देंगे, इसके लिए आप गुरुदेव से personally मिल सकते हैं, टेलिफोन अथवा video conferencing के द्वारा भी सीधे सवाल पूच सकते हैं, आप चाहे तो अपनी या परिवार के सदस्यों की कम्प्लीट फाइल भी प्राप्त कर सकते हैं, इसके लिए आपको हमारी वेबसाइट www.grhunkakakheel.co.in पर astrological services पर क्लिक करना होगा, या सीधे हमारे इंडिया में आध्यात्मिक साधना सिधिकेंद्र के इस नंबर पर जो है 0091-98290-26625 पर कॉल कर सकते हैं, या WhatsApp भी कर सकते हैं, अड्रेस सुरेश श्रीमाली, हाइकोट कॉलनी, जोदपुर, इंडिया, कॉन्टैक नंबर है 0091-98290-26625, इमेल अड्रेस है info at the rate grhunkakheel.co.in